अब हम दो फलन यदि गुणनफल में दिए गए हैं तो उसका हम समाकलन करेंगे। तो समाकलन की एक विधि जिसे हम खंडशः समाकलन कहते हैं, अर्थात इसमें दो अलग-अलग फलन होते हैं, एक को पहला फलन मानेंगे और दूसरे को दूसरा फलन मानेंगे और फिर इसका समाकलन करेंगे। आइए देखते हैं इसका सूत्र।
खंडशः समाकलन या इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, दो फलनों के गुणनफल का समाकल। मान लो f1 of x व f2 of x, x के कोई दो फलन हैं, तब दो फलनों के गुणनफल के अवकल नियम से हम यह लिख सकते हैं d by d x of f one of x into f two of x equal to f one of x into d by d x of f two of x plus f two of x into d by d x of f one of x. अर्थात यदि दो फलन का गुणनफल हो और उसका हमें अवकलन करने कहा जाए तो यह बराबर होता है पहला फलन गुणा दूसरे फलन का अवकलन धन दूसरा फलन गुणा पहले फलन का अवकलन। यदि दोनों पक्षों को x के सापेक्ष समाकलन कर दें तो हमें मिलेगा f1 of x into f2 of x equal to integration या समाकलन f1 of x into d by dx of f2 of x dx plus integration f2 of x into d by dx of f1 of x dx। अब यदि इसे आगे सरल करें तो हम लिख सकते हैं integration f1 of x into d by dx of f2 of x dx equal to f1 of x into f2 of x minus integration f2 of x into d by dx of f1 of x dx। अब मान लो f1 of x equal to u तथा d by dx of f2 of x equal to v, तो हमें f2 of x equal to integration v dx मिलेगा। तो इस प्रकार हम यह लिख सकते हैं कि integration u into v dx equal to u integration v dx minus integration of d by dx of u integration v dx then whole dx।
इसे शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि दो फलनों के गुणनफल का समाकल बराबर प्रथम फलन गुणित द्वितीय का समाकल ऋण प्रथम का अवकल गुणांक गुना द्वितीय का समाकल और फिर पूरे का समाकल। इस नियम के द्वारा समाकलन करना खंडशः समाकलन कहलाता है। इस विधि की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि प्रथम व द्वितीय फलन का चुनाव किस प्रकार किया जाए कि दाएँ पक्ष में द्वितीय पद का मान ज्ञात करना सरल हो जाए। यद्यपि प्रथम व द्वितीय फलनों को चुनने का कोई सामान्य नियम नहीं है, फिर भी इस विधि के द्वारा समाकल ज्ञात करते समय कुछ बिंदुओं का ध्यान रखना आवश्यक है। इसमें पहला बिंदु, दो फलनों में से वह फलन जिसका समाकल ज्ञात नहीं है प्रथम फलन माना जाना चाहिए। दूसरा, यदि दोनों फलनों के समाकल ज्ञात हों तो वह फलन जो उत्तरोत्तर अवकलन करने पर शून्य हो जाता है उसे प्रथम फलन मानना चाहिए। तीसरा बिंदु, यदि समाकल्य कोई अकेला फलन है तो इकाई अर्थात एक को द्वितीय फलन मानना चाहिए। यदि उत्तरोत्तर अवकलन के द्वारा दोनों में से किसी भी फलन का अवकल गुणांक शून्य नहीं होता है तो किसी भी फलन को प्रथम फलन माना जा सकता है। लेकिन यदि दाएँ पक्ष में प्राप्त समाकल मूल रूप में प्राप्त हो जाता है तो हम दिए हुए समाकल का मान पूर्व में प्राप्त दाएँ पक्ष के समाकल को बाईं ओर ले जाने पर आसानी से ज्ञात किया जा सकता है। पांचवा बिंदु, दो फलनों के गुणनफल का समाकलन करने के लिए उस फलन को प्रथम फलन मानना उचित होगा जो शब्द I L A T E के अक्षरों से प्रारंभ हो। अर्थात यहाँ पर जो आई है इसका मतलब इनवर्स फंक्शन है या प्रतिलोम फलन। एल का तात्पर्य है लॉगरिदमिक फंक्शन या लघुगणक फलन से। ए का तात्पर्य अलजेब्रिक फंक्शन से है या, या बीजगणितीय फलन से। टी से तात्पर्य ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन या त्रिकोणमितीय फलन से है और ई का तात्पर्य एक्सपोनेंशियल फंक्शन या चरघातांकी फलन से है।
तो अब हम खंडशः समाकलन के सूत्र का उपयोग करके समाकलन करेंगे, जहाँ पर दो फलनों का गुणनफल हमें दिया गया होगा और उसका हमें समाकलन ज्ञात करना होगा।
तो x दिया गया है कि फलनों का x के सापेक्ष समाकलन कीजिए और दिया है y equal to x square e का पावर x। तो ये x square ये अलजेब्रिक या पॉलिनोमियल फ़ंक्शन है और e का पावर x जो है ये एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन है, चरघातांकी फलन है। तो आपने यह देखा है कि I let ये फार्मूला हम लोगों ने थोड़ी देर पहले देखा। I for exponential, L for logarithmic, A for algebraic and T for trigonometric and E for exponential. तो यहाँ पर अलजेब्रिक फ़ंक्शन है तो इसे हम फ़र्स्ट फ़ंक्शन मानेंगे और एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन भी है यहाँ पर तो इसे हम सेकंड फ़ंक्शन मानेंगे। तो इस सीक्वेंस में जो पहला आता है उसे हम फ़र्स्ट फ़ंक्शन मानते हैं, उसके बाद में आने वाले फ़ंक्शन को सेकंड फ़ंक्शन कंसीडर करते हैं। अर्थात ये कि एक्स स्क्वायर को प्रथम फलन मानेंगे और एक्स का ई का पावर एक्स, ई का पावर एक्स को हम द्वितीय फलन मानेंगे। तो अगर इस दिए गए फ़ंक्शन का INTEGRATION या समाकलन आई हो तो इसे हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर ई का power x d x, x के सापेक्ष इसका समाकलन कर रहे हैं। खंडशः समाकलन का सूत्र हमें पता है कि integration u v d x equal to u integration v d x minus minus d by d x of u then integration v d x then whole integration d x. तो ये खंडशः खंडशः समाकलन का सूत्र है, जहाँ पर u को प्रथम फलन और v को हमने द्वितीय फलन माना है। तो u के स्थान पर हम एक्स स्क्वायर और v के स्थान पर हम e का पावर x consider करके इसको सरल करेंगे। इक्वल टू u अर्थात एक्स स्क्वायर INTEGRATION e का power x d x minus d by d x of x square integration e का power x d x then whole integration d x. E x square e का पावर x का समाकलन या INTEGRATION e का पावर x ही मिलेगा, माइनस एक्स स्क्वायर का INTEGRATION टू एक्स और ई एक्स ई का पावर x का INTEGRATION e का power x then d x. यहाँ पर फिर से यह जो दिया गया पद है या यहाँ पर हमें जो पद मिला है ये फिर से दो अलग अलग फलनों का गुणनफल है। यहाँ पर हमें एक्स स्क्वायर मिला था और यहाँ पर हमें एक्स मिल रहा है। तो पुनः इसको प्रथम फलन और इसको द्वितीय फलन हम मान करके हल करेंगे। माना कि ये समीकरण एक है,
ये i equal to चल रहा है। I equal to x square e का पावर x minus two. प्रथम फलन इस सूत्र के अनुसार प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन माइनस प्रथम फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर और फिर पूरे फलन का समाकलन। तो ये मिल गया एक्स स्क्वायर ई का power x minus two into x e का पावर x, फिर minus d x by d x that will be one, और वन के साथ d by d x of x one और ई का पावर x अल्टीमेटली हमें मिलेगा ई का पावर x d x. आगे सॉल्व करेंगे तो मिलेगा एक्स स्क्वायर ई का power x minus two x e का पावर x और ये माइनस और माइनस प्लस टू इंटू ई का पावर x टू ई का पावर x और प्लस सी, जहां पर सी समाकलन, जहां पर सी समाकल नियतांक है या समाकलन नियतांक है। तो आप देख पा रहे हैं कि प्रत्येक फलन में, प्रत्येक प्रथम तीनों फलन में e का पावर x जो है यह उभयनिष्ठ आ सकता है। तो e का power x, x square minus two x plus two और प्लस सी, तो ये जहां पर c समाकलन नियतांक है, तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करना था। दूसरा फलन दिया गया है x cube into sine x. X cube ये अलजेब्रिक या पॉलिनोमियल फंक्शन है और साइन एक्स या ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। तो I let में देखें तो अर्थमेटिक तो अलजेब्रिक फंक्शन ये पहले आता है और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन बाद में आता है। तो एक्स क्यूब को हम प्रथम फलन मानेंगे और साइन एक्स को हम द्वितीय फलन मानेंगे और फिर खंडशः समाकलन के सूत्र का उपयोग करके इसका समाकलन ज्ञात करेंगे। माना इस दिए गए फलन का समाकलन आई है, integration x cube sine x d x. खंडशः समाकलन का जो सूत्र है ये है, खंडशः समाकलन का सूत्र है u v d x equal to u integration v d x minus d by d x of u integration v d x then whole integration d x. इस सूत्र का उपयोग करेंगे जहां पर u प्रथम फलन था और v द्वितीय फलन था। तो अल्टीमेटली हमें मिल जाएगा i equal to
X cube x cube integration sine x d x minus d by d x of x cube integration sine x d x then whole integration d x. यहाँ से मिल जाएगा एक्स क्यूब साइन एक्स का समाकलन माइनस कॉस एक्स या इंटीग्रेशन, तो ये मिल जाएगा माइनस कॉस एक्स, फिर माइनस एक्स क्यूब का अवकलन तो थ्री एक्स स्क्वायर और फिर साइन एक्स का अगेन इंटीग्रेशन तो माइनस कॉस एक्स और फिर ये डी एक्स। आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा minus x cube cos x minus, देखिए ये माइनस और ये माइनस अल्टीमेटली प्लस हो जाएगा और यहाँ से हम थ्री को उभयनिष्ठ ले लेंगे या बाहर ले लेंगे तो three into integration x square cos x d x. अब पुनः देखा जाए तो ये प्रथम फलन और ये द्वितीय फलन दो अलग-अलग फलनों के गुणनफल के रूप में यहाँ पर भी आया हुआ है। तो इसे हम आई टू मान करके चल सकते हैं कि ये I equal to minus x cube cos x plus three into I two, जहां I two equal to integration x square cos x d x. माना कि ये जो समीकरण है ये समीकरण एक है। हम पहले आई टू का मान निकाल लेते हैं। तो आई टू इक्वल टू, फिर से खंडशः समाकलन का उपयोग करेंगे, ये प्रथम फलन होगा और ये द्वितीय फलन होगा, x square integration cos x d x minus d by d x of x square integration cos x d x then whole integration d x. आगे इसे सॉल्व करते हैं। X square cos, cos x का जो समाकलन है ये हमें मिलता है साइन एक्स, ये मिल जाएगा sine x minus integration sine x square का अवकलन मिलेगा टू एक्स, कॉस एक्स का integration again sine x d x मिल जाएगा x square sine x minus two integration x sine x d x. फिर से यहाँ पर ये प्रथम फलन और ये द्वितीय फलन, फिर से खंडशः समाकलन के सूत्र का उपयोग करना है। मिल गया x square sine x minus two into पहला फलन दूसरे फलन का समाकलन, ये समाकलन, फिर पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर पूरे पद का समाकलन। यहाँ पर हम इस ब्रैकेट का उपयोग करते हैं, इस पद का समाकलन और फिर ये ब्रैकेट। तो अल्टीमेटली यहाँ पर आपको मिल रहा है x square sine x minus two into sine x का समाकलन करेंगे मिल जाएगा माइनस कॉस एक्स, तो minus x into cos x minus sine, ये मिल जाएगा वन और साइन एक्स का अगेन माइनस कॉस एक्स, तो माइनस और minus plus cos x d x. आगे सरल करते हैं, x square sine x minus और minus plus two x cos x, ये माइनस टू और प्लस का मल्टीप्लाई होगा माइनस टू साइन एक्स। तो ये मान लेते हैं कि ये दूसरा समीकरण है। अब जो समीकरण एक में जहाँ पर हमें आई टू का मान रखना है, इस मान को हम यहाँ पर रख देते हैं तो हमें आई मिल जाएगा। तो ये आई टू को थोड़ी देर पहले हम लोगों ने सॉल्व किया था और आई टू का मान हमें मिला था x square sine x plus two x cos x minus two into sine x. ये मान हम यहाँ पर पुट कर देते हैं तो दिए गए फलन का समाकलन हमें मिल रहा है minus x cube cos x plus three into this function x square sine x plus two x cos x minus two sine x, और अंत में हम प्लस सी लगा देते हैं जहां पर सी समाकलन नियतांक है। ब्रैकेट ओपन करना चाहें तो ब्रैकेट ओपन करके सॉल्व कर सकते हैं। Minus x cube cos x plus three x square sine x plus six x cos x और minus six sine x plus c. तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। इसमें तीसरा प्रश्न दिया गया है y equal to x into a का पावर x। तो x जो है ये अलजेब्रिक फंक्शन है और a का पावर x ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन या चरघातांकी फलन है। जो जैसा कि आपको पता है कि हम लोगों ने सूत्र पढ़ा है I let, तो यहाँ पर a algebraic function है और एक्सपोनेंशियल फंक्शन इसके बाद में आता है। इसका मतलब ये कि x को हम प्रथम फलन मान करके चलेंगे और a का पावर x को हम द्वितीय फलन मान करके चलेंगे। दूसरी बात यह कि a का पावर x का समाकलन आपको याद होना चाहिए, यह है a का power x upon log a base e, ये होता है। तो फिर से खंडशः समाकलन का सूत्र उपयोग करेंगे, integration u v d x equal to u integration v d x minus d by d x of u integration v d x then whole integration d x. तो इस प्रकार माना दिए गए फलन का समाकलन i है, फिर integration x a का पावर x dx, पहला फलन x दूसरे फलन का समाकलन ये, फिर पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर पूरे पद का समाकलन।
X a का पावर x का समाकलन a का power x upon log a base e minus d by d x of x that will be one और फिर a का पावर x, ये मिल जाएगा a का power x upon log a base e that d x. तो देखा जाए तो ये जो पद है ये x से रहित पद है या x से स्वतंत्र पद है, अर्थात ये कांस्टेंट है, इसे हम बाहर ले लेंगे और मिल जाएगा x a का power x upon log a base e minus one upon log a base e integration sign integration sign a का power x dx, x a का power x upon log a base e minus one upon log a base e और फिर a का पावर x का समाकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा a का power x upon log a base e। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि a का पावर x जो है ये दोनों पदों पर है, इसे हम उभयनिष्ठ ले सकते हैं। तो a का पावर x और ये x upon log, अब यहाँ पर हम प्लस सी लगा सकते हैं, c समाकलन नियतांक है किसी भी एक समाकलन करने के बाद में। तो a का power x into x upon log a base e फिर minus one upon log a base e, इसका स्क्वायर हो जाएगा, इसमें हम स्क्वायर ब्रैकेट यूज कर लेते हैं और प्लस सी। तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला फलन दिया गया है one plus x square into cos two x, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। फिर से ये अल्जेब्रिक फंक्शन है, पहला दिया गया फंक्शन, और दूसरा फंक्शन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। तो इस फलन को या इस फंक्शन को हम फर्स्ट फंक्शन और इस फंक्शन को हम सेकंड फंक्शन मान करके सरल करेंगे। तो फिर से हम यहाँ पर खंडशः समाकलन का सूत्र या इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स ये यूज करेंगे। U v d x equal to u integration sign v d x minus d by d x of u integration v d x then whole integration d x. तो माना दिए गए फलन का समाकलन आई है इंटीग्रेशन, फिर ये integration sign one plus x square cos two x d x equal to, तो पहला फलन दूसरे फलन का समाकलन, तो integration sign cos two x d x minus d by d x of one plus x square, फिर integration sign cos two x d x then whole integration d x. आगे सॉल्व करते हैं, वन प्लस एक्स स्क्वायर ये फलन, फिर कॉस एक्स का समाकलन साइन एक्स, तो ये हो जाएगा sine two x upon two, क्योंकि एक्स के स्थान पर यहाँ पर टू एक्स है, फिर आगे integration sign one plus x square, one का अवकलन, एक का अवकलन शून्य हो जाएगा और एक्स स्क्वायर का टू एक्स मिलेगा। तो ये हो गया two x cos two x का integration again sine two x upon two d x. ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा। फिर आगे हमें मिलेगा one plus x square into sine two x upon two minus x into sine two x d x. फिर से यहाँ पर दो अलग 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 फलनों का गुणनफल है, ये प्रथम फलन होगा और ये द्वितीय फलन होगा। खंडशः समाकलन के सूत्र का उपयोग करेंगे पुनः, तो इसे हम लिख लेते हैं one plus x square sine two x upon two minus I two माना। ये जो फंक्शन दिया गया है इसे हम आई टू कंसीडर करके चल रहे हैं और फिर आगे सरल करेंगे। I two equal to integration one, I two equal to integration x into sine two x d x, ये प्रथम फलन और ये द्वितीय फलन। तो प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन माइनस फिर डी बाई डी एक्स पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर पूरे पद का समाकलन। आगे सॉल्व करते हैं। X sine x का समाकलन माइनस कॉस एक्स, तो यहाँ से मिल जाएगा minus cos two x upon two, फिर minus d by d x of x that will be one, और साइन टू एक्स का मिल जाएगा minus cos two x upon two d x. फिर आगे सॉल्व करते हैं तो ये माइनस साइन बाहर आ जाएगा, minus x cos two x upon two, फिर ये माइनस और minus plus cos two x का समाकलन साइन टू एक्स, तो मिल जाएगा साइन टू एक्स और ये पहले से टू है, टू और टू फोर हो जाएगा और प्लस सी। तो ये मान हमें आई टू का प्राप्त हो चुका है। अब हम आई का मान निकालते हैं। ये जो आई का मान है जहाँ पर हमने इसे आई टू लिख करके आगे सॉल्व किया था, तो ये दिए गए फलन का समाकलन हम लिखेंगे one plus x square sine two x upon two minus, minus के साथ ये माइनस मल्टीप्लाई होगा, मिल जाएगा plus x by two cos two x again minus sine two x upon four और माइनस, माइनस को हम प्लस लिख लेते हैं और ये सी वन, और लिख सकते हैं कि जहाँ c one equal to minus c, और जहाँ पर सी वन या सी जो है ये समाकलन नियतांक है। तो ये दिए गए फलन का हमें समाकलन प्राप्त हुआ जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।
तो इसमें पहला प्रश्न दिया गया है कि y equal to x into sine of x square, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। तो आपको साइन x का समाकलन ज्ञात है, लेकिन साइन ऑफ एक्स स्क्वायर का ज्ञात नहीं है। तो यही जो पद है इसे हम प्रतिस्थापित करेंगे कि माना x square equal to t, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा two x d x equal to d t या फिर x d x equal to d t upon two. अब इस फलन का समाकलन को यदि हम y से प्रदर्शित करें तो integration y d x equal to integration x sine of x square d x. अब देखिए x इंटू डी एक्स ये है, इसको हम डी टी बाई टू लिख सकते हैं। अब साइन ऑफ एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर को हम लिखेंगे t, तो अल्टीमेटली ये परिवर्तित हो जाएगा sine of t d t upon two में। तो वन अपॉन टू को हम बाहर ले लेते हैं और फिर ये sine t d t, sine का समाकलन कॉस, माइनस ऑफ कॉस, तो ये मिल जाएगा minus one by two cos of t plus c, या फिर minus one by two cos t और टी के स्थान पर आपको लिखना है एक्स स्क्वायर प्लस सी। तो ये इस दिए गए प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न दिया गया है, फलन है e का power m sine inverse x upon square root over one minus x square. तो ध्यान दीजिए कि साइन स्क्वायर, ध्यान दीजिए कि साइन इनवर्स एक्स का यदि हम अवकलन करें तो हमें मिलता है one upon square root over one minus x square. तो इस तरीके के पद में इसे सरल करने के लिए प्रतिस्थापन का हम उपयोग करेंगे और हम यह मानेंगे कि माना m into sine square x equal to t, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे, m जो है कांस्टेंट है, साइन इनवर्स एक्स, तो ये मिल जाएगा one upon square root over one minus x square d x equal to d t. तो या फिर आप इसे लिख सकते हैं d x upon square root over one minus x square equal to d t upon m. अब इसका समाकलन को हम लिख रहे हैं I integration sine y d x equal to integration sine e का power m sine inverse x upon square root over one minus x square d x, e का पावर टी, फिर d x upon square root over one minus x square, इसे हम लिख सकते हैं डी टी अपॉन एम। तो वन अपॉन एम बाहर आ जाएगा, ई का power t d t, e का पावर टी डी टी, ये मिलेगा ई का पावर टी, तो ये वन बाई एम ई का पावर टी प्लस सी, जहां पर सी समाकल नियतांक है। अब टी का मान हम रख देते हैं तो आपको मिल जाएगा वन बाई एम ई का power m into sine inverse x और फिर प्लस सी।
या फिर इसे आप लिख सकते हैं ई का power m sine inverse x upon m और प्लस सी, और यही इस प्रश्न का उत्तर है जो हमें ज्ञात करने कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है y equal to x square e का पावर x उसका पावर में three into cos of e का पावर x का पावर थ्री, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। तो कॉस के साथ में जो पद अंदर में दिया गया है, कॉस का जो फंक्शन है, इस पद को हम t से रिप्लेस करेंगे। तो लिखेंगे कि माना x का पावर थ्री, यह है e का पावर x का power three equal to t। इसका जब अवकलन करेंगे तो देखिए e का पावर x का जो समाकलन और अवकलन दोनों e का पावर x ही होता है, तो आपको मिल जाएगा e का पावर x का पावर थ्री। अब x का पावर थ्री का जब आप अवकलन करेंगे, या इसे आप लिख सकते हैं d by d x of x का power three, then d x equal to d t, या फिर ये मिल जाएगा e का पावर x का पावर थ्री और ये आपको मिल जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर और फिर ये डी एक्स बराबर डी टी। आप लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर ई का पावर x का पावर थ्री डी एक्स बराबर डी टी बाई थ्री। अब समाकलन को यदि हम आई से प्रदर्शित करें, integration y d x equal to x square e का पावर x का power three into cos of e का पावर x का पावर थ्री डी एक्स। देखिए एक्स स्क्वायर ये वाला पद, ये वाला पद और ये डी एक्स, इसे हम रिप्लेस कर सकते हैं डी टी बाई थ्री से, तो ये हमने लिख दिया डी टी बाई थ्री। अब कॉस ऑफ ये जो अंदर में फलन है इसको हमने माना है टी, तो ये आपको मिल जाएगा कॉस ऑफ टी। ये one by three integration sine cos t d t, cos t का समाकलन साइन टी, तो आपको मिल जाएगा one by three sine t plus c. समाकलन जहां पर सी समाकल नियतांक है, टी को रिप्लेस कर देंगे तो आपको मिल जाएगा साइन ऑफ ई का पावर एक्स का पावर थ्री प्लस सी, और यही दिए गए प्रश्न का उत्तर है। प्रश्न दिया गया है e का power tan inverse x upon one plus x square, इस फलन का हमें समाकलन ज्ञात करना है। तो इस प्रकार के प्रश्न में ध्यान देंगे कि tan इनवर्स एक्स का जो अवकलन होगा वो आपको मिल जाएगा one by one plus x square, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। तो हम यह मान करके चलेंगे कि tan inverse x equal to t, दोनों पक्षों का जब आप अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा one by one plus x square d x equal to d t. अब इंटीग्रेशन को यदि आई से प्रदर्शित करें तो integration y d x equal to y का मतलब है ई का power tan inverse x upon one plus x square d x.
तो d x upon one plus x square इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं डी टी से, तो ये मिल जाएगा ई का power t d t, e का पावर t का समाकलन ई का पावर t ही मिलेगा आपको। तो इस प्रकार आपको मिल रहा है ई का पावर t, और t का मतलब है tan इनवर्स x और ये प्लस सी। तो ये दिए गए प्रश्न का उत्तर है। प्रश्न दिया है कि y equal to cos square of log x upon x, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। तो इस प्रश्न में भी हम log x को हम t मान करके चलेंगे, क्योंकि log x का अवकलन वन बाई एक्स होता है। तो log x equal to t समा दोनों पर, दोनों पक्षों का अवकलन करने पर one by x d x equal to d t. इसका समाकलन को यदि हम y से प्रदर्शित करें तो integration y d x equal to integration cos square log of x upon x d x. आगे सॉल्व करते हैं। Integration cos square log x को हमने माना है t और डी एक्स अपॉन एक्स ये आपको मिल गया डी टी। इसके पहले हम लोगों ने जो सूत्र पढ़े हैं उसका हम उपयोग करेंगे, वो ये कि cos two x equal to two cos square x minus one. तो इसका मतलब ये कि two cos square x equal to cos two x plus one, इस दो को पक्षांतर कर दें तो आपको मिल जाएगा cos square x equal to cos of two x plus one upon two. इसको हम यहाँ पर पुट कर देते हैं। तो integration sine cos of two x plus one upon two, यहाँ पर टी है तो यहाँ पर भी हम टी का उपयोग करेंगे, ये टी और ये d t, one by two जो ये कॉमन आ जाएगा, ये उभयनिष्ठ निकाल लेंगे, और cos two t plus one और ये डी टी। कॉस टी का समाकलन साइन टी, तो मिल जाएगा one by two cos t का साइन टी अपॉन टू, क्योंकि टी के स्थान पर यहाँ पर टू टी है, फिर plus t plus c. Value put कर देते हैं, आगे मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा one by four sine of two t, तो टू और ऑफ ये log x plus one by two t, t का मतलब है लॉग एक्स और ये प्लस सी। तो ये इस दिए गए प्रश्न का उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न दिया है y equal to x into sine cube x square into cos of x square. तो यदि इसका समाकलन को हम आई लिखें तो इसे हम लिखेंगे x into sine cube x square into cos of x square d x. तो इसके लिए हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे कि माना x square equal to t, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा two x d x equal to d t, या फिर d x x d x equal to d t upon two. तो I equal to आपको मिल रहा है एक्स डी एक्स, इसको आप लिख सकते हैं डी टी बाई टू, तो ये हम लोगों ने लिख लिया d t by two. Sine cube x square, x square के स्थान पर टी, और फिर कॉस ऑफ एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर के स्थान पर अगेन टी। तो ये हमें मिल गया sine cube t cos t और ये डी टी अपॉन टू। तो इसे आप लिख सकते हैं one by two sine cube t into cos t d t. पुनः प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और लिखेंगे कि माना sine t equal to u, तो साइन टी का जो अवकलन होता है वह कॉस टी होता है, तो आपको मिल जाएगा cos t d t equal to d u. तो देखिए ये कॉस टी डी टी इसको हम डी यू से रिप्लेस कर सकते हैं, तो आपको मिल जाएगा I equal to ये one by two integration sign sine cube t, तो ये मिल जाएगा you cube और ये डी यू. इसका समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा यू का power three plus one four upon four, तो ये मिल जाएगा यू का पावर फोर अपॉन एट। यहाँ पर हम प्लस सी लिख लेते हैं, समाकलन नियतांक प्लस सी। अब ये वैल्यू जब आप पुट कर देंगे यू, यू का मतलब है साइन टी, तो ये मिलेगा साइन टी, साइन टी का पावर है फोर प्लस सी। अब टी एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा sine of x square whole power four upon eight plus c. और सरल करेंगे तो आप इसे लिख सकते हैं साइन का power four x square upon eight plus c, और यही वह उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। तो यह एक विधि हो गई। दूसरी विधि से भी हम इसको सरल कर सकते हैं। चलिए इसकी दूसरी विधि देखते हैं। माना कॉस स्क्वायर, माना cos of x square equal to t, दोनों पक्षों का जब आप अवकलन करेंगे, कॉस एक्स का अवकलन साइन एक्स कॉस एक्स का अवकलन माइनस साइन एक्स तो मिल जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, फिर एक्स स्क्वायर का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा टू एक्स और फिर d x equal to d t. तो आप इसे लिख सकते हैं साइन ऑफ एक्स स्क्वायर और ये एक्स को इधर ले लेते हैं equal to d t by two और माइनस साइन इस तरफ लगा देते हैं, तो मिल गया x into sine of x square equal to minus d t by two. और कॉस स्क्वायर एक्स को हमने रिप्लेस कर रखा है टी से, तो देखिए ये किस रूप में परिवर्तित हो जाएगा, integration x sine of x square और sine square of x square और फिर cos of x square d x, इस रूप में परिवर्तित कर लेते हैं। ये साइन क्यूब है, इसको हमने साइन एक्स और साइन स्क्वायर के फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया है, ये स्प्लिट कर लिया है। देखिए ये पद जो है ये minus d t by two देगा आपको, तो यहाँ से मिल गया डी टी, तो माइनस को मैंने बाहर लिख लिया और ये वन बाई टू। अब हम लोगों ने क्या माना है, cos, cos of x square को हम लोगों ने माना है टी, तो कॉस ऑफ एक्स स्क्वायर को हम लोगों ने माना टी। अब मिल गया साइन स्क्वायर, तो साइन स्क्वायर को आप लिख सकते हैं वन माइनस कॉस स्क्वायर। देखिए sine square theta equal to one minus cos square theta लिख सकते हैं, तो one minus cos square of x square लिख लेते हैं। अब cos square of x square दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे तो मिल जाएगा cos square of x square equal to t square. तो यहां से हम इसको डायरेक्टली लिख रहे हैं टी स्क्वायर, या फिर इसे आप गुणा कर दें, ये माइनस वन बाई टू हम बाहर ले रहे हैं और टी का इसके साथ गुणा तो मिल जाएगा टी और ये टी क्यूब और फिर ये d t. Minus one by two T का समाकलन टी स्क्वायर अपॉन टू और टी का समाकलन टी स्क्वायर बाई टू और टी क्यूब का समाकलन टी का पावर फोर अपॉन फोर। अब आगे जब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो मिल जाएगा minus t square upon four, minus और माइनस प्लस टी का power four upon eight plus c, यहाँ पर हम प्लस सी लिख लेते हैं। अब टी की जो वैल्यू है वो पुट कर देते हैं, तो minus cos square of x square by four plus cos का power four of x square by eight plus c. ये वो उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। तो पिछली विधि से जो हमने उत्तर निकाला था वो और इस विधि से जो उत्तर निकाला था वो दोनों करेक्ट है, दोनों में से आप किसी भी तरीके से सरल कर सकते हैं।